Hello everyone, welcome back to Baat Pate ki। मैं हूं दीपा और आज हम बात करने वाले हैं Castor Oil के बारे में। आज हम इसके बेनिफिट्स, इसके यूजेस के बारे में बात करेंगे और इसे किस तरह से अप्लाई किया जाता है अपने फेस पे, स्किन पे, अपने हेयर पे, और इसकी सिंपल सी फॉर्मुलेशन मैं आपको बताऊंगी और इसे किस तरह से अपने स्किन पे इस्तेमाल किया जाता है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। हर कोई चाहता है कि उसकी स्किन यंग और ग्लोइंग रहे, जिसके लिए हम तरह तरह के प्रोडक्ट यूज़ करते हैं और कुछ प्रोडक्ट इतने ज़्यादा कॉस्टली होते हैं जो हमारे पॉकेट साइज में फिक्स ही नहीं हो पाते। तो उसके लिए मैं आपको बताना चाहती हूँ कि Castor Oil एक ऐसा ऑयल है जो इतनी ज़्यादा यूटिलिटी है उसकी हमारे स्किन पे, हेयर पे, बॉडी पे, और ये इतने ज़्यादा सस्ते दाम में मिल जाता है। और इसके अलावा मैं आपको बताना चाहती हूँ कि Castor Oil एक ऐसा ऑयल है जिसकी प्रोडक्शन इंडिया में सबसे ज़्यादा होती है और इसीलिए आपको ये हर जगह इजीली अवेलेबल हो जाता है कम दामों में। Castor Oil जो है एक येलोइश कलर का ऑयल होता है, जैसे कि आप देख सकते हैं इस बॉटल में है, और ये बहुत ज़्यादा विस्कस और बहुत ज़्यादा गाढ़ा ऑयल होता है। तो आप सोच रहे होंगे कि इतना गाढ़ा और विस्कस ऑयल हम अपनी स्किन पे कैसे अप्लाई करेंगे, तो इसका भी एक सॉल्यूशन है जिसे मैं आपको वीडियो में बताऊंगी, आप इसे देखते रहें। तो Castor Oil को अप्लाई करने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि आखिर ये इस्तेमाल क्यों किया जाता है और किस किस जगह पे इस्तेमाल किया जाता है। तो Castor Oil जो है हमारे स्किन पे स्कार्स जब भी हमारे स्किन पे हो जाते हैं, Acne हो जाती है, पिंपल्स हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा रिंकल्स हमारे स्किन पे आ जाते हैं और स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, फ्लेकी हो जाती है और स्किन लूज हो जाती है। यानी कि जैसे जैसे हम एज करते हैं तो हमारी स्किन जो है प्लम नहीं रहती, वो थोड़ी सी लटक जाती है, ढीली हो जाती है। तो उस जगह पे Castor Oil इस्तेमाल होता है। तो Castor Oil की बहुत जगह यूटिलिटी है। Castor Oil even psoriasis जैसी कंडीशन में भी बहुत अच्छा काम करता है। तो आखिर क्यों इतना ये इफेक्टिव होता है? इसमें जो है, इसके ऑयल में 90% रिसिनोलिक एसिड होता है। ये रिसिनोलिक एसिड जो है इसकी बहुत ज़्यादा अच्छी प्रॉपर्टीज़ है। सबसे पहले इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है और इसमें anti viral, anti microbial properties होती है जो हमारी स्किन के अंदर जितने भी इन्फेक्शंस होते हैं उसको क्लीन आउट करता है, उसको हटाता है। और हमारी स्किन, इसका इतना अच्छा रोल है, ये हमारी स्किन में ह्यूमेक्टेंट का रोल करता है। ह्यूमेक्टेंट यानी कि हमारी स्किन में जो मॉइस्चर है उसको अंदर ही रखता है, उसको एंट्रैप करके रखता है, जिससे हमारी स्किन जो है एकदम सॉफ्ट रहती है, सप्पल रहती है। तो ये जो Castor Oil है हमारे स्किन में जब हम इसको अप्लाई करते हैं तो ये डीपली पेनिट्रेट करता है और हमारे स्किन में जाके इलास्टिन और कोलेजन की प्रोडक्शन को नेचुरली इंक्रीज करता है। तो आप समझ सकते हैं जब हमारे स्किन में कोलेजन और इलास्टिन नेचुरली इंक्रीज होगा तो हमारी स्किन क्या होगी, टाइट हो जाएगी और जो रिंकल्स, फाइन लाइंस हमारी स्किन पे आ जाती है वो रिड्यूस होगी। आप इसे अप्लाई करके देखिए रिलीजियसली, आप इसे अगर रेगुलरली अप्लाई करते हैं तो आप इसका रिजल्ट जो है 100% डेफिनेटली देखने वाले हैं। और ये इसकी एक खास बात और है कि ये वूंड्स को बहुत अच्छे से हील करती है। कई बार हमारे स्किन पे कुछ भी वूंड्स हो जाता है तो उस पर अगर हम Castor Oil अप्लाई करते हैं तो वो जो है बहुत जल्दी हील होता है, क्योंकि वो जो है एक एक तरह का प्रोटेक्टिव लेयर हमारे स्किन पे लगा देता है, जिससे हमारे स्किन के जो अंदर जो नेचुरली जो नई स्किन बन रही होती है उसको रीजनरेट करने में, रीग्रो करने में बहुत अच्छी हेल्प देती है। तो अब हम एक छोटी सी फॉर्मुलेशन बताते हैं, क्योंकि आपको मैंने आपको बताया कि Castor Oil जो है बहुत ज़्यादा विस्कस और गाढ़ा होता है, तो इसको हम जो है फेस पे एज सच अप्लाई नहीं कर सकते क्योंकि इसको स्प्रेड करने में जो है दिक्कत आती है। लेकिन इसको हम क्या करेंगे, दूसरे ऑयल के साथ मिक्स करेंगे जिससे ये हमारे स्किन पे जो है ईजिली अप्लाई हो सके और ये अपना अच्छा इफेक्ट छोड़ सके। और हमें क्या करना है, बहुत ही सिंपल फॉर्मुलेशन है, आप बहुत ही आसानी से और कुछ ही देर में आप इसको घर पे बना सकते हैं। मैं आपको दिखा देती हूँ। जैसे कि आपने Castor Oil लिया और आपने जितना भी अमाउंट आप Castor Oil का लेते हैं उतना ही अमाउंट आपने इसमें कोई और ऑयल ऐड करना है। फॉर एग्जांपल आप इसमें आलमंड ऑयल और ऐड कर सकते हैं, कोकोनट ऑयल ऐड कर सकते हैं, या कोई भी ऑयल जो आपको लगता है कि आपकी स्किन के लिए वो अच्छा रहता है, वो ऑयल आपने अपने इस सॉल्यूशन में, इस ऑयल में मिक्स करना है। ये देखिए काफ़ी विस्कस और काफ़ी गाढ़ा होता है, तो इसको स्किन पे जो लगाने में थोड़ी मुश्किल आती है, इसलिए हम क्या करेंगे, हम इसमें कोकोनट सॉरी हम इसमें बादाम ऑयल ऐड करेंगे। तो आपने देखा इसमें मैंने तीन चम्मच इसमें Castor Oil की मिलाई और अब मैं इसमें तीन चम्मच बादाम ऑयल की, आलमंड ऑयल की मिलाती हूँ और आ, ये मिक्सचर बन गया है। कई लोगों को क्या होता है कि Castor Oil की जो स्मेल है वो थोड़ी सी अलग लगती है, जिससे उनको वो स्मेल पसंद नहीं आती। तो इस इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इसमें हम एसेंशियल ऑयल मिला सकते हैं। एसेंशियल ऑयल ये ऑप्शनल है, लेकिन अगर आप इसे ऐड करते हैं तो इसकी एक्टिविटी को एनहांस ही करेगी। इसके ये हमारे फेस के लिए, हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा काम करती है। फॉर एग्जांपल अगर आप इसमें कुछ ड्रॉप्स लेवेंडर ऑयल की मिलाते हैं तो ये हमारे स्किन के लिए एक्स्ट्रा बेनिफिशियल होगी, हमारी स्किन के लिए अच्छा काम करती है लेवेंडर ऑयल। और इसके साथ साथ अगर आप इसमें रोज़ ऑयल मिलाएंगे तो ये आपको फ्रेग्रेंस भी देगी, साथ साथ रोज़ ऑयल का इफेक्ट भी आपकी स्किन पे आएगा, क्योंकि ये जो एसेंशियल ऑयल है इसकी क्वांटिटी बहुत थोड़ी लगती है, लेकिन ये हमारी स्किन पे अच्छा इफेक्ट छोड़ता है। इसकी फ्रेग्रेंस जो है अभी बहुत ही अच्छी आ रही है क्योंकि मैंने इसमें एसेंशियल ऑयल मिला है और ये आपको लगाने में भी बहुत ही आसान रहेगा। तो अब बात आती है कि इसे अप्लाई कैसे करना है। जब भी आपने Castor Oil का ये मिक्सचर अपने स्किन पे लगाना है तो अपने फेस को हमें पहले अच्छे से वॉश कर लेना है। उसे पैड ड्राई करने के बाद आप इसे लगाएंगे और इसे हल्के हल्के से, ज़्यादा बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली नहीं, हल्के हल्के हाथों से जो है आपने इसे मसाज करना है, अपलिफ्ट करना है अपने फेस को। और इसे लगभग आप फाइव से टेन मिनट्स डेली रात को सोने से पहले इसकी इसी मसाज करनी है। और आप देखेंगे अगर आप इसको रेगुलरली, आपने इसको छोड़ना नहीं है, इसे अप्लाई करना है, रेगुलरली अप्लाई करना। अगर आप इसको दो या तीन महीने रेगुलरली अप्लाई करते हैं तो डेफिनेटली आप हंड्रेड परसेंट श्योर आपको इतना ज़्यादा अपनी स्किन पे बेनिफिट्स इसके दिखाई देंगे, आपकी स्किन टाइटन हो जाएगी और साथ साथ जितनी भी Acne की प्रॉब्लम है वो आपकी डेफिनेटली इससे चली जाएगी। और इसके साथ साथ हेयर ऑयल भी हम बना सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया कि काफ़ी विस्कस होता है, तो हमने क्या करना है, इसके साथ साथ हम और भी ऑयल्स जो है मिला सकते हैं और अपना, अपने लिए एक हेयर ऑयल बना सकते हैं। और अगर आपको डेंड्रफ की प्रॉब्लम है, हेयर फॉल की प्रॉब्लम है, स्किन पे, स्कैल्प पे थोड़ा इन्फेक्शन हो गया है, आपके बाल बहुत ज़्यादा थिन हो गए हैं, पतले हो गए हैं, तो उसके लिए भी Castor Oil बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि इसके अंदर एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है, anti viral, anti microbial properties होती है। तो जैसे मैंने आपको इसके लिए दिखाया उसी तरह से आपने जो है वन फोर्थ इसका भाग आप इस डाल सकते हैं, वन फोर्थ जो है आप आलमंड ऑयल डाल सकते हैं, वन फोर्थ आप कोकोनट ऑयल डाल सकते हैं और वन फोर्थ जो है आप ऑलिव ऑयल डाल सकते हैं, सेसमी ऑयल डाल सकते हैं। जो भी ऑयल आपको पसंद आए आप वो डाल सकते हैं, ताकि ये थोड़ा सा डाइल्यूट हो जाए और बाकी जो ऑयल है वो भी अपना इफेक्ट छोड़ के जाए। इसके साथ साथ क्या कर सकते हैं आप, इसमें जो है हेयर ऑयल अगर आप बना रहे हैं तो उसमें आप tea tree oil, tea tree essential oil डाल सकते हैं। वो जो है हमारे स्किन के लिए, जो डेंड्रफ की जिनको प्रॉब्लम हो जाती है, इन्फेक्शन की प्रॉब्लम हो जाती है, उसके लिए टी ट्री ऑयल बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है, बेनिफिशियल होता है। तो इस तरह से आप अपने हेयर्स पे जो है मसाज कर सकते हैं और उससे आप देखेंगे कि आपके हेयर्स की ग्रोथ अच्छी हो जाएगी, हेयर फॉल कम हो जाएगा, हेयर जो है थिक हो जाएंगे। तो I hope कि आपको Castor Oil के ये यूजेस और बेनिफिट्स पसंद आए होंगे। आप भी इसे इस्तेमाल कीजिए। और ये जो Castor Oil का हमने बनाया है, मिक्सचर बनाया है अपने फेस के लिए, इसे आप खाली फेस पे नहीं अपनी बॉडी पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे आप बॉडी मसाज ऑयल की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इसे शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम अपने फ्रेंड्स में, अपने फैमिली में, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ साथ बेल बटन ज़रूर दबाइए, नहीं तो आपको मेरे आने वाली वीडियोस का जो है नोटिफिकेशन ही नहीं मिल पाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए stay blessed, be happy, take care, bye bye.